दिल्ली की हवा साफ रहने लगी है हम सब दिल्ली वालों ने मिलके 2 करोड दिल्ली वासियों ने मिलके पिछले 5-6 साल के अंदर कई ऐसे कदम उठाए हैं जिसकी वज़े से पूरा साल दिल्ली की हवा अब काफी साफ रहती है लेकिन अब अक्टूबर नवंबर आने वाला है दस अक्टूबर के आसपास से दिल्ली की हवा फिर से खराब होने लगेगी दस अक्टूबर से नवंबर के अंत तक लगबग दिल्ली की हवा फिर खराब हो जाती है और उसका बड़ा कारण है कि आसपास के कई राज्यों से पराली का धुआ जो पराली जलाई जाती है उसका धुआ जो आता है उसकी वज़े से हवा दूशित होती है अभी तक हम कहते थे कि सारी सरकारें एक दूसरे के उपर आरोप लगाती थी राज्य सरकारें कहते थी केंद्र सरकार कुछ पैसा नहीं दे रही है केंद्र सरकार कहते ही राज्य सरकार काम नहीं कर रही है लेकिन एक दूसरे के उपर छीटा कशी करने से तो काम नहीं चलता ना हमें समाधान निकालना है, और दिल्ली सरकार समाधान निकालने पे विश्वास रखती है, पिछली साल दिल्ली सरकार ने समाधान निकाला, पूसा इंस्टिट्यूट ने एक बायो डीकंपोजर बनाया है, ये बायो डीकंपोजर क्या कहता है, पहले तो हम ये समझने की पराल द्हान की फसल कटती है, तो द्हान की फसल कटने के बाद इतना इतना तना उसका नीचे रह जाता है, उसको डंड़ल कह लीजिये, तना कह लीजिये, उतना रह जाता है, इतना इतना तना नीचे जमीन पे रह जाता है, इसको पराली कहते हैं, इसके बाद किसान को थोड़ा ही समय मिलता है 20-25 दिन का समय मिलता है उसके बाद उसे गेहूं की बुआई करनी होती है तो समय बहुत कम होता है इस समय के बीच में किसान को इस तने को इस डंठल से मुक्ती पानी होती है तो किसान क्या करता है तीली जला के आग लगा देता है और ये सारी जल जाती है पराली स अभी तक हम लोगों ने किसानों को टारगेट किया, जो किसान अपने खेत को जलाएगा, उस पे पैनल्टी लगाई जाएगी, सरकारों ने क्या किया, दोश सारा सरकारों का है, दोश किसान का नहीं है, सरकारों को समाधान देना चाहिए था, सरकारों ने समाधान नहीं दिया सरकारे दोशी है, पिछली साल दिल्ली सरकार ने समधान निकाला, पूसा इंस्टिटूट ने एक बायो डीकंपोजर बनाया है, बेहद सस्ता है, उस बायो डीकंपोजर को हमने दिल्ली में टेस्ट किया, दिल्ली में 49 गाओं में, 39 विलेजेज, 49 गाओं में हमने 1935 एकड जम करने से जो डंठल है ये गल जाता है और गलने के बाद जमीन तयार हो जाती है दुबारा बुआई करने के लिए इस डंठल को काटना नहीं पड़ता इस डंठल को जलाना नहीं पड़ता इसके शांदार नतीजे आए तो दिली सरकार के डवलप्मेंट डिपार्टमेंट ने उन सभी किसानों से बात की जिन्हों ने इसको इस्तिमाल किया था, सब बेहुद खुश थे, फिर हम लोगों ने दिल्ली सरकार ने एक एर कॉलिटी कमिशन बनाया है केंदर सरकार ने, प्रदूशन से मुक्ति पाने के लिए, तो हमने एर कॉलिटी कमिशन में एप्लिकेशन फाइल की, हमने का पई दिल्ली ने अब समाधान दे दिया है, जैसे हमने दिल्ली सरकार में अपने सारे किसानों की मुफ्त, सारे किसानों को मुफ्त हम लोगों ने बायो डिकंपूजर का छिड़काव उनके खेतों पे कराया, ऐसे ही आसपडोस के सारे राज्य सरकारों को निर्देश दिये जाएं कि वो भी अपने अपने किसानों के खेतों में मुफ्त बायो डिकंपूजर का छिड़काव करें, तो एर कॉलिटी कमिशन है का भी आप कह रहे हो बड़ा अच्छा है, इसका थर्ड पार्टी ऑडिट अच्छा है, इसके क्या नतीजे है, वेब कॉस की अब रिपोर्ट आई है, उन्होंने पूरी अपनी जांच कर लिया है, उन्होंने जांच लगबग चार जिलों के पंदरा गाहों में जाके, उन्होंने 79, 89 किसानों से बात की, और 89 किसानों से बात करने के बाद उन्होंने साफ साफ अपनी रिपोर्ट में लिखा है, केंदर सरकार की एजंसी ने लि इसके जो नतीजे आए वो बड़े उत्साफ वर्दक है 90 प्रतिशत किसानों ने कहा कि 15 से 20 दिनों के अंदर उनकी पराली गल गई और उनकी जमीन तयार हो गई अगली गेहूं के फसल बोने के लिए किसानों ने बताया कि पहले 6 से 7 बार गेहूं बोने से पहले 6 से 7 बार खेतों की जुताई करनी पड़ती थी बायो डिकंपोजर को इस्तेमाल करने से 1 से 2 बार जुताई करने से ही काम चल गया फाइदा हुआ बहुत खेतों में जो और्गेनिक कार्बन था उसकी मात्रा पहले से 40 प्रतिशत तक जादा मात्रा बढ़ गई और्गेनिक कार्बन भी बढ़ गया बायो डिकंपोजर को इस्तेमाल करने से बायो डिकंपोजर को इस्तेमाल करने से वो पराली जो है वो एक तरह से खाद के रूप में कनवर्ट हो गई तो 40 प्रतिशत तक वृद्धी हुई कार्बन के कंटेंट में नाइट्रोजन की मात्रा 24 परसेंट तक बढ़ गई जमी उसमें मिट्टी में बैक्टीरिया जो है साथ गुना बैक्टीरिया बढ़ गया जो मिट्टी थी मिट्टी के अंदर जो उपजाओ बैक्टीरिया होता है जो उसमें फसल उगाने में मदद करता है उसके अंदर बैक्टीरिया साथ गुना बढ़ गया और फंगल फंगस जो है जो की फाइदा पहुंचाती है फसलों को वो तीन गुना बढ़ गई मिट्टी की कॉलिटी जो है उसमें इतना सुधार हुआ कि गेहुं का अंकुरन 17 से 20 प्रतिशत तक बढ़े गया लगबग आधे किसानों ने ये स्विकार किया कि बायो डिकंपोजर को इस्तिमाल करने से जो डी एपी खाद है वो पहले ये लोग 46 किलो प्रति एकड इस्तिमाल करते थे वो घटके 36 से 40 किलो प्रति एकड हो गई मतलब फर्टिलाइजर खाद का भी इस्तिमाल कम हो गया खाद भी कम इस्तिमाल करनी पड़ी और ओवर ओल गेहुं की प्रोडक्शन बायो डिकंपोजर के इस्तिमाल करने से जब अगली गेहुं के फसल आई उसमें लगबग 8% की वृद्धी हुई है तो जैसे दिली के किस किसान खुश हैं अब दिली के लोग खुश हैं ऐसे ही आसपडोस के राज्यों के किसान भी खुश हो सकते हैं अगर वहां के राज्य सरकारें भी बायो डिकंपोजर का इस्तिमाल करना चालू करें अगर केंदर सरकार राज्य सरकारों को बाधित करें कि वो भी करें केंदर सरकारों को कहा जाए कि अब पराली के लिए मदद कीजिए किसानों की सारे किसानों के बायो डीकंपोजर सारे किसानों के खेतों में कि राज्य सरकार फ्री में च्टकाव कराए इतना सस्ता है इतना सस्ता कोई भी राज्य सरकार करा सकती है वो फ्री में छड़काव कराए सारी राज्य सरकारे और अब पराली को जलाने के जरूरत नहीं है अब कम से कम हम लोगों को सब लोगों को प्रोडूशन से मुक्ति मिलने चाहिए ये रिपोर्ट लेके मैं एक दो दिन में समय लेके केंद्रिय परियावरन मंतरी जी से भी मिलने के लिए जाऊंगा और उनसे गुजारिश करूंगा कि वो विक्तिगत तोर पे इस मामले में दखल अंदाजी करें नमस्क्राइब